Hello बच्चों, welcome to my YouTube channel educational principle. मेरा नाम है Vedant द्विवेदी। आज हम आपके लिए लेके आए हैं क्लास टेंथ Physics का नेक्स्ट लेक्चर, जो कि है हमारा क्या, लेंसेज। ठीक है, तो आज हम लोग पहले लेंस से इंट्रोडक्शन लेंगे। ठीक है, लेंसेज होते क्या हैं, ठीक है, फिर जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा इसमें रिफ्रैक्शन थ्रू लेंसेज, इन सब की स्टडी करेंगे, लेंस फॉर्मूला। ठीक है, तो चलिए हेडिंग लगाइए, लेंस होता क्या पहले, लेंस। ठीक है, लेंस, ठीक है, लेंस होता क्या है? It is a transparent, it is a transparent, क्या होता है? It is a transparent refracting refracting medium bounded bounded by two surfaces out of which one is spherical. क्या? Lens is a transparent refracting medium bounded by two surfaces out of which one is spherical. जिसमें से कोई भी दो सरफेस, दो मीडियम से बाउंडेड होना चाहिए। क्या मैंने बोला? It is a transparent refracting medium, transparent refracting medium bounded by two surfaces, दो सरफेस से घिरा होना चाहिए, जिसमें से एक सरफेस उसका क्या होना चाहिए, स्फेरिकल। ठीक है, अब टाइप्स ऑफ लेंसेज, जैसे कि हमारे पास दो तरह के लेंसेज हैं, टाइप्स ऑफ लेंसेज। ठीक है, टाइप्स ऑफ लेंसेज में पहले हम लोग देखते हैं कि किस तरह से लेंस होता है। ठीक है, तो पहले हम लोग डिस्कस करते हैं, पहला लेंस हमारे पास ये लेंस है। ठीक है, ये लेंस है। ठीक है, इस लेंस को हम लोग बोलते हैं क्या, कॉन्वेक्स लेंस। कॉन्वेक्स लेंस आप कैसे पहचानेंगे? देखिए, इसकी डेफिनेशन ये है कि जो कि थिनर एट the edges. ठीक है, यहाँ पे लिख देते हैं टाइप्स ऑफ लेंसेज में पहला टाइप हो गया हमारे पास क्या, कॉन्वेक्स लेंस, कॉन्वेक्स लेंस, और दूसरा होता है कॉनकेव लेंस। ठीक है, कॉन्वेक्स लेंस और कॉनकेव लेंस। तो जो कॉन्वेक्स लेंस होता है, कॉन्वेक्स लेंस को पहचानने के लिए क्या होता है कि इसको यहां पे लिख दीजिए thicker at the middle and thinner thinner at the edge, ठीक है। जो थिन हो, थिन हो कहाँ पे, एज पे। एज देखिए इसका क्या है, स्लिम है ना, पतला है ना। जो थिन हो एट the edge पे, इसको क्या बोलते हैं, एज बोलते हैं, और इसको क्या बोलते हैं, मिडिल, ठीक है। तो जो मिडिल में मोटा हो, थिक हो और एज पे थिन हो, ऐसे लेंसेज को हम लोग क्या बोलते हैं, कॉन्वेक्स लेंस। यानी ये क्या है, कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है। सिमिलरली अगर सिमिलरली अगर क्या हो, थिकर एट the edge हो जाए, थिकर एट the edge, ठीक है। ये देखिए क्या है यहाँ पे, ठीक है ना, thick, thicker at the edge और thinner at the middle, thinner at the middle हो तो ऐसे लेंसेज को हम लोग क्या बोलते हैं, कॉनकेव लेंस, ठीक है। ऐसे लेंसेज को क्या बोलते हैं, कॉन्वेक्स लेंस। अब इस दोनों लेंस में, इन दोनों लेंसेज में किस तरह से रेज आती हैं और किस तरह से रिफ्रैक्शन होता है, अब हम लोग थोड़ा इसको समझते हैं, ठीक है। तो इतना नोट कर लीजिए। तो हमने ये समझा लेंस क्या होता है। Lens is a transparent refracting medium bounded by two surface, दो सरफेस से घिरा होना चाहिए, प्लस उसके साथ क्या होना चाहिए, out of which one is spherical. यानी इन दोनों मैंने देख रहा है यहाँ पे, यहाँ पे क्या है, ये भी स्फेरिकल सरफेस है और ये भी स्फेरिकल सरफेस है, और ये भी क्या है, स्फेरिकल है, और ये भी स्फेरिकल है। तो मतलब इन दोनों में से कोई भी सरफेस में से कोई भी एक सरफेस क्या होना चाहिए, स्फेरिकल होना चाहिए, तो वो क्या होगा, लेंस होगा, ठीक है। चलिए एक बात नोट पॉइंट में रख लीजिए आप लोग कि हमारे सिलेबस में जो भी है क्या है, वो बहुत ही थिन लेंसेज है, यानी हम लोगों को बहुत ही पतले लेंसेज को पढ़ना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अब हम लोग समझते हैं कि इनमें रेस का डेविएशन या फिर रेस कैसे ट्रेवल करती है, ठीक है। तो अब हम लोग लेते हैं पहले कॉन्वेक्स लेंस की बात करते हैं। कॉन्वेक्स लेंस मैंने बताया कैसे पहचानते हैं, क्या होता है, थिकर एट the, thick कहाँ पे होता है, मिडिल पे, और थिन होता है कहाँ पे, थिन होता है एट the edge पे होता है, ठीक है। मान लेते हैं कोई भी पैरेलल रेज आएंगी यहाँ पे, कोई भी पैरेलल रे अगर आएगी, ठीक है, कोई भी पैरेलल रे अगर आएगी तो मैंने क्या बताया, ये जब पैरेलल रेज आएंगी तो जो प्रिंसिपल एक्सिस, यहाँ पे भी अभी हम लोग नेक्स्ट टर्म में समझेंगे, पहले रेज को देख लें कि कैसे ये ट्रेवल करेंगे, ठीक है। तो जो पैरेलल रेज आएंगी वो किसी भी एक पॉइंट पे जाके मीट करेंगी, ठीक है। कैसे होगा, ये किसी एक कॉमन पॉइंट पे जाके मीट करेंगी, ठीक है। और ऐसी बीम को मैंने क्या बताया था, कहीं जब ढेर सारी रेज आके कहीं एक पॉइंट पे मीट करें तो ऐसी बीम को हम लोग क्या बोलते थे, कन्वर्जिंग बीम, कन्वर्जिंग बीम बोलते थे। क्या बोलते थे, कन्वर्जिंग बीम, ठीक है। यह है हमारे पास क्या, पैरेलल पैरेलल रेज जब आएंगी तो वो कॉमन पॉइंट पे एक जगह मीट करेंगी। ऐसे रेज को हम लोग क्या बोलते थे, ऐसी बीम को हम लोग क्या बोलते थे, कन्वर्जिंग बीम, ठीक है। अब हम लोगों ने क्या देखा नेक्स्ट, हमारे पास है हमारे पास है नेक्स्ट कॉन्वेक्स हो गया, कॉनकेव समझते हैं ना, कॉन्वेक्स में किस तरह से रेज जाती हैं ये आप समझ लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जब पैरेलल रेज आएगी, इसको समझने के लिए अभी हम आपको एक शॉर्टकट भी बताते हैं कैसे यहाँ पे क्या हो रहा है, ठीक है, ठीक है, समझ में आ रही बात। देखिए जब पैरेलल रेज आएगी तो यहाँ पे क्या, ये रेयरर मीडियम है और ये डेंसर मीडियम है, ठीक है, डेंसर मीडियम है। तो अगर कोई भी पैरेलल रे आ रही है तो जब मीडियम का चेंज होगा तो वहां पे क्या होगा, रिफ्रैक्शन होगा। होगा कि नहीं रिफ्रैक्शन? जब मीडियम चेंज होगा तो रिफ्रैक्शन होगा, ठीक है। रिफ्रैक्शन होने के लिए क्या होना चाहिए, जाना तो इस रे को इधर चाहिए। तो जब रे रेयरर से डेंसर जाएगी, रेयरर से डेंसर जाएगी तो यहाँ पे किधर बेंड होगी light, टुवर्ड्स नॉर्मल की तरफ बेंड होगी, ठीक है, टुवर्ड्स नॉर्मल की तरफ बेंड होगी। तो यहाँ पे थोड़ा सा ये स्फेरिकल सरफेस है ना, तो इसका जो क्या हो रहा है यहाँ पे, जब एक पैरेलल रे आएगी तो इसके पास तो दो सेंटर ऑफ कर्वेचर होंगे, ठीक है। अभी इसकी हम ऑपरेशन करेंगे इसके नेक्स्ट, अभी इसको पहले समझ लीजिए कैसे रेज जा रही है, फिर उसके बाद इन सभी का ऑपरेशन करके हम लोग बताएंगे क्या कैसे हो रहा है, ठीक है। तो ये रेज जो होंगी वो क्या होंगी, डाइवर्ज हो जाएंगी। क्या होंगी, डाइवर्जिंग रेज होगी। आई बात समझ में? यानी जो हमारा क्या, जो कॉन कॉन्वेक्स लेंस होता है वो क्या होता है, कन्वर्जिंग इन नेचर होता है। क्या, कन्वर्जिंग इन नेचर कन्वर्जिंग इन नेचर होता है। और जो कॉन्केव लेंस होता है वो क्या होता है, डाइवर्जिंग इन नेचर होता है। क्या होता है, डाइवर्जिंग इन नेचर, ठीक है। और इसी लेंस को जो ये दो सरफेस, देखिए इसका दो सरफेस क्या है, स्फेरिकल है, इसलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, बाई कॉन्वेक्स। क्या बोलते हैं, बाई कॉन्वेक्स, कॉन्वेक्स लेंस। और इसको क्या बोलते हैं, बाई कॉन्केव। क्या बोलते हैं, बाई कॉनकेव लेंस, ठीक है। तो इतनी बात क्लियर है, इतनी बात क्लियर है, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि इस लेंस लेंस कैसे क्या बना हुआ है, ठीक है। और इसमें कुछ टर्म्स को समझते हैं, या तो पहले हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि कितने तरह के लेंसेज होते हैं, ठीक है। आप देखिए हमने दो तरह के स्पेशल टाइप के पढ़े, क्या पहला कॉन्वेक्स और दूसरा कॉनकेव लेंस पढ़े। अब इसमें कुछ फर्दर क्लासिफिकेशंस भी होते हैं। क्या होते हैं, फर्दर क्लासिफिकेशंस होते हैं, जो कि हम लोगों को बस समझने के लिए है, इससे कोई क्वेश्चन न्यूमेरिकल वगैरह नहीं पूछे जाते, ठीक है। तो यहाँ पे नेक्स्ट हेडिंग लगाइए, फर्दर क्लासिफिकेशन, फर्दर क्लासिफिकेशन, ठीक है। फर्दर क्लासिफिकेशन में पहले हम लोग समझ लेते हैं कॉन्वेक्स लेंस के बारे में, फिर नेक्स्ट समझेंगे क्या, कॉनकेव लेंस के बारे में, ठीक है। तो कॉन्वेक्स लेंस में हमने पहले पढ़ा, कॉन्वेक्स लेंस में पहले हमने पढ़ा क्या, bi convex lens. Bi convex lens कैसा था कि उसका दोनों ही सरफेस जो था वो क्या था, एक स्फीयर स्फीयर था, ठीक है, स्फीयर का पार्ट था, इसलिए ये क्या है, इसके पास दो स्फेरिकल सरफेस है, इसलिए क्या है ये ये है कॉन्वेक्स, मतलब बाई कॉन्वेक्स लेंस है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, जिसमें अब हम लोग क्या करते हैं, इसी को बीच से काट देते हैं, इसी को ऐसे बीच से डिवाइड कर देते हैं, तो ये कैसा शेप बना लेगा, कुछ ऐसा होगा, कुछ ऐसा होगा, यानी एक सरफेस इसका स्फीयर होगा और दूसरा एक प्लेन मिरर होगा, प्लेन प्लेन होगा ना। तो ऐसे लेंसेज को हम लोग क्या बोलते हैं, plane convex, plane convex lens बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्लेन कॉन्वेक्स लेंस बोलते हैं, ठीक है। अब इसी में नेक्स्ट लेक्चर नेक्स्ट होता है कैसा, आप देखिए एक ऐसा होता है, ठीक है। इसमें देखिए दो लेंसेज, दो स्फेरिकल सरफेसेस तो हैं। अब देखिए ये क्या है, ये आउटर साइड से बना हुआ है। देखिए हमने अभी क्या बताया आपसे कि जो कॉनकेव होता है वो कैसा होता है, थिनर एट the edge होता है, ठीक है, thinner at the thicker at the edge, thinner at the middle, ठीक है, थिन होता है मिडल पे, थिक होता है। तो इसका जो एक सरफेस है वो होगा कैसा, कॉनकेव का, और इसका आउटर सरफेस कैसा होगा, कॉन्वेक्स का होगा। इसलिए हम लोग इसको क्या बोलते हैं, concavo concavo convex mirror lens, sorry convex lens. क्या बोलते हैं इसको, कॉनकेवो कॉन्वेक्स लेंस बोलते हैं, ठीक है। सिमिलरली इसी तरह कॉनकेव में भी क्लासिफिकेशंस होती हैं। तो एक को हम लोग क्या बोलते हैं, जिसका दोनों साइड स्फेरिकल होगा उसको बोलेंगे क्या, बाई कॉनकेवो लेंस। क्या बोलेंगे, बाई कॉनकेवो लेंस। देखिए क्या होगा, एक ऐसा होता है जो अभी मैंने बताया क्लासिफिकेशन, ठीक है। तो ये हमारे पास कैसा है, दोनों ही स्फीयर है, स्फीयर के पार्ट हैं, तो इसलिए इस, इस लेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, बाई कॉनकेवो लेंस। क्या बोलते हैं, बाई कॉनकेवो लेंस बोलते हैं। और जब इसी का एक सरफेस, अगर ये सरफेस हम लोग एक प्लेन सरफेस कर दें, एक प्लेन सरफेस कर दें, तो इसी को क्या बोलते हैं, प्लेन कॉनकेवो। क्या बोलते हैं, प्लेन कॉनकेवो लेंस, ठीक है। देखिए मैं यहाँ बना दे रहा हूँ, ये हो गया प्लेन सरफेस और ये हो गया, ठीक है। तो एक साइड इसका स्फीयर हो गया और दूसरा प्लेन हो गया, इसलिए इसको क्या बोलेंगे, प्लेन कॉनकेव लेंस, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे, प्लेन कॉन्वेक्स कॉनकेव लेंस, ठीक है। अब नेक्स्ट समझते हैं, जैसे वहां पे हम लोगों ने पढ़ा क्या, कॉनकेवो कॉन्वेक्स लेंस। क्या पढ़ा मैंने, concavo con concavo convex lens पढ़ा। तो वैसे ही यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि एक पार्ट इसका हम कर देते हैं क्या, एक पार्ट हम लोग कर देते हैं इसका, एक पार्ट होगा, ये कैसा हो गया, ये हो गया कॉनकेव हो गया, और इसी को अब हम लोग इसको भी, ठीक है। अब देखिए ये क्या है, यहाँ पे थिकर है, मिडिल पे थिकर हो गया और थिन हो गया साइड पे। तो ऐसे लेंसेज को हम लोग क्या बोलते हैं, कॉन्वेक्सो कॉनकेव कॉनकेव लेंस, ठीक है। तो इतनी क्लासिफिकेशंस आप लोगों को समझ में आ गई होंगी, ठीक है। तो नोट कर लीजिए। अब हम लोग आगे इसमें कुछ समझते हैं कि ये लेंस कैसे बना, क्या हुआ, ठीक है। सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या बोलते हैं, रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होता है। पहले इसमें हम लोगों ने जिस तरह से लेंस में जो चीजें डिस्क्राइब की थी वही यहाँ पे भी अब हम लोगों को कीवर्ड से समझते हैं, ठीक है।
अगर हम लोग देखें, पहले हम लोग एग्जांपल समझते हैं कहाँ से, कॉन के कॉन्वेक्स कॉन्वेक्स लेंस से थोड़ा सा समझते हैं, ठीक है। अगर देखें हम लोग इस इन दोनों स्फीयर के सरफेसेस को देखिए, तो अगर हम देखें तो इसको अगर ले जाएं तो ये भी एक क्या है, ये एक स्फीयर कंप्लीट हुआ। और अगर इस सरफेस को देखें तो ये भी क्या है, ये भी एक स्फीयर बन रहा है ना। क्लियर हो रहा है कि नहीं? ये देखिए इस सरफेस से ये ये एक स्फीयर हो गया और ये ये भी एक स्फीयर है। मतलब अगर स्फीयर वन दे दें इसका नाम और इसका नाम स्फीयर टू दे दें, ठीक है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि कोई भी लेंस होता है वो किसी दो स्फीयर के सरफेसेस को काट कर बनाया जाता है, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। ये देखिए दो सरफेसेस को मिला के बना हुआ है क्या, एक लेंस बना हुआ है, ठीक है। तो अगर एक सेंटर इस स्फीयर का होगा, एक सेंटर इस स्फीयर का होगा, ठीक है। इसको मान लेते हैं सी वन हो गया और इसके सेंटर ऑफ स्फीयर को सी टू मान लेते हैं, ठीक है। अब हम लोग को डिफाइन करना है कि सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पे दो सेंटर्स दिए हुए हैं, ठीक है। तो जिस तरफ से जिस तरफ से इंसिडेंट आएगी, जैसे कि हम लोगों को पता है कि ये जो लेंस है वो कैसा नेचर का है, वो एक डाइवर्जिंग लेंसेज का है, डाइवर्जिंग लेंस है, ठीक है। तो ये डाइवर सॉरी कन्वर्जिंग लेंस है ना, ये कन्वर्जिंग, ये convex converging lens, convex converging lens, ठीक है। तो अगर इसके पास दो सेंटर हैं तो हम लोगों ने अभी मिरर में पढ़ा था कि जो डिस्टेंस जो डिस्टेंस इस सरफेस से, यानी जो लेंस मिरर के सरफेस से जो डिस्टेंस होती थी सेंटर ऑफ कर्वेचर की, उसको हम लोग क्या बोलते थे, रेडियस ऑफ कर्वेचर बोलते थे। तो वहां यहाँ पे भी वही होगा। ये देखिए इस स्फीयर का सेंटर क्या है, ये है, तो इसलिए ये हो गया इसके पास आर वन, यानी इसके पास दो रेडियस ऑफ कर्वेचर भी होंगे और दो क्या होंगे, सेंटर ऑफ कर्वेचर होंगे। इतनी बात क्लियर है। अगर डिफाइन करना हो सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर वो वो सेंटर होता है, उस स्फीयर का सेंटर होता है जिससे जिससे ये मिल के लेंस बना हुआ है, यानी centre of that sphere from which the lens या फिर मिरर जो कि कट किया गया हो, उस सेंटर को ही हम लोग क्या बोलते हैं, सेंटर ऑफ कर्वेचर बोलते हैं। और radius from the centre to the outer surface, यानी सरफेस से और उसके सेंटर की दूरी को क्या बोलते हैं, रेडियस ऑफ कर्वेचर बोलते हैं, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। इसके बाद दो सेंटर होंगे, लेंस के पास दो सेंटर होंगे और दो रेडियस ऑफ स्फीयर होंगे, ठीक है। इतनी बात क्लियर है।
ठीक है। अब देखिए, अब इसमें हम लोग डिफाइन करते हैं क्या प्रिंसिपल एक्सिस क्या होगी, इसकी प्रिंसिपल एक्सिस या फिर ऑप्टिकल एक्सिस क्या होती है। इसी जो लाइन जो लाइन इन दोनों सेंटर्स को ज्वाइन करेगी, ठीक है, वो लाइन जो पास करेगी इन दोनों के सेंटर से, समझ में आ रही बात? The line line passing through the centers of sphere centers of sphere is called is called क्या? प्रिंसिपल एक्सिस, प्रिंसिपल एक्सिस और ऑप्टिकल एक्सिस। क्या बोलेंगे? ऑप्टिकल एक्सिस इसी को बोलते हैं, ऑप्टिकल एक्सिस भी इसी को बोलते हैं, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। तो यहाँ पे ऑप्टिकल एक्सिस या प्रिंसिपल एक्सिस क्या है? ये लाइन सी वन और सी टू को ही हम लोग क्या बोलेंगे? ऑप्टिकल एक्सिस बोलेंगे, ठीक है। तो इतनी बात क्लियर है। अब हम लोग समझते हैं कि ऑप्टिकल सेंटर क्या होता है। ऑप्टिकल सेंटर वो इस लाइन पे कोई भी एक पॉइंट हो सकता है जो कि लेंस के अंदर होगा, ऐसा पॉइंट जो कि इस प्रिंसिपल एक्सिस पे लाई करेगा और वहां से पास होने वाली लाइन वहां से पास होने वाली लाइन डेविएट नहीं होगी। ऐसे पॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं? ऑप्टिकल सेंटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इसको नोट कर लिए। Line passing through the centre of sphere is called principal axis या फिर ऑप्टिकल सेंटर, ठीक है। तो लिखिए आप लोग क्या ऑप्टिकल सेंटर क्या होता है। ऑप्टिकल सेंटर, ऑप्टिकल सेंटर क्या होता है? A point on principal axis principal axis of lens through which through which a ray of light passes undeviated। क्या? Passes undeviated, ठीक है। तो वो पॉइंट होता है इस प्रिंसिपल एक्सिस पे जिस पे जाने वाली जि, उस पॉइंट से जाने वाली रेज इस लेंस से पास कर जाती है विदाउट डेविएशन, ठीक है। तो मेनली हम लोग मान लेते हैं कि वो पॉइंट कहाँ लाई करता है, इन दोनों स्फीयर की, इन दोनों जो स्फेरिकल सरफेसेस हैं उसके सेंटर पे हम लोग मान लेते हैं क्या है वो ऑप्टिकल सेंटर है, ठीक है, ऑप्टिकल सेंटर, ठीक है। इतनी बात क्लियर है, इतनी बात क्लियर है।
ठीक है। अब हम लोग आगे समझते हैं फोकस क्या होता है, फोकल लेंथ क्या होता है, ठीक है। बाकी तो आप लोगों को आइडिया हो ही गया होगा, ठीक है। तो ऑप्टिकल सेंटर को हम लोग ओ से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अगर सिमिलरली अगर कॉन्केव की बात करें तो उसमें भी ऑप्टिकल सेंटर क्या होगा, दोनों ही सरफेस के बीच में लाई करने वाली, मान लेते हैं ये सी वन है और ये सी टू है, तो दोनों ही सेंटर से पास करने वाली लाइन को हम लोग क्या बोलेंगे, ऑप्टिकल सेंटर, ठीक है। ये वो पॉइंट होता है जहां से कोई भी अगर रे पास होगी तो वो अनडेविएटेड। जैसे हम लोगों ने इस रिफ्लेक्शन में light मिरर्स के थ्रू पढ़ा था, कहाँ पे सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होने वाली लाइन क्या होती थी, अनडेविएटेड पास कर जाती थी। तो वही केस वहां पे जो किसका काम था, ऑप्टिकल सेंटर का काम था, ऑप्टिकल या फिर सेंटर ऑफ कर्वेचर का काम था, वहां पे ये क्या करेगा, ऑप्टिकल सेंटर का काम होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अब हम लोग समझते हैं कि फोकस क्या होता है, ठीक है। तो फोकस वो पॉइंट होता है ऑन the principal axis या फिर ऑप्टिकल सेंटर पे, सॉरी ऑप्टिकल एक्सिस पे, ठीक है। मान लेते हैं मैंने क्या कहा कि कोई एक क्या है ये ये हमारे पास क्या है, कॉन्वेक्स लेंस है, ठीक है। अब ये हो गया इसका ऑप्टिकल सेंटर ओ, ये हो गया centre of curvature one and centre of curvature two, और इन दोनों लाइन को अगर हम लोग ज्वाइन कर देंगे तो इसको क्या बोलेंगे, ऑप्टिकल एक्सिस या प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। अब मैं एज्यूम कर लेता हूं कि सॉरी ये जो लाइन है ये कहां से पास कर रही है, ऑप्टिकल सेंटर से पास कर रही है। तो जो रेज इस प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आएंगी, जो रेज इस प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आएंगी वो पैरेलल रेज किसी एक कॉमन पॉइंट पे मिलेंगी। कहां पे, प्रिंसिपल एक्सिस के कॉमन पॉइंट पे मिलेंगी, और उस पॉइंट को ही हम लोग क्या बोलते हैं, फोकस बोलते हैं, ठीक है। ये पॉइंट हो जाएगा हमारा एफ, ठीक है। तो अब आप लोग समझ गए होंगे कि फोकल लेंथ क्या होगी, फोकस पहले क्या होता है, फोकस समझ गए होंगे। The raise definition लिख दीजिए, rays coming parallel to optical axis, optical axis, ठीक है, rays coming parallel to optical axis and कहां से, rays coming parallel to optical axis या फिर principal axis through the lens after passing through lens after passing through lens it meets it meets at a common point it meets at a common point on principal axis। वो प्रिंसिपल एक्सिस पे किसी कॉमन पॉइंट पे आके मीट करेगी, उस पॉइंट को ही हम लोग क्या बोलते हैं, that that point is called focus. ठीक है, उसी पॉइंट को हम लोग क्या बोलेंगे, फोकस बोलेंगे। ठीक है, ठीक है, समझ में आ रही बात। तो अब हम लोग को ये भी पता है कि जो इस लेंस होते हैं इसके पास दो फोकस भी होगा। ठीक है, तो इसको फोकस वन नाम दे देते हैं, फोकस टू। ठीक है, अब जिस तरफ से इंसिडेंट रे आएगी, अब हमें पता है कि इस लेंस में इस लेंस में क्या होगा कि रेज जो होंगी वो एक्चुअली मीट करेंगी, तो इसके लिए रियल फोकस होगा, यानी कॉन्वेक्स लेंस के लिए रियल फोकस होगा। और अगर हम लोग देखें कॉन कॉनकेव लेंस की बात करें तो इसके पास क्या होगा, अगर रेज कमिंग पैरेलल आएगी तो क्या होगा इसका नेचर, पहली बात तो ये डाइवर्जिंग नेचर का है। ठीक है, तो जब ये अपने एक्सिस पे, ठीक है, तो यहां से आने के बाद क्या होगा, ये हो जाएगा रिफ्रैक्ट हो जाएगा, मतलब डाइवर्ज हो जाएगा। तो डाइवर्जिंग रेज जैसा हम लोगों को पता है कि ये कहीं मीट नहीं करती, तो क्या करना पड़ेगा हमको, इसको बैकवर्ड प्रोड्यूस करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, बैकवर्ड प्रोड्यूस करना पड़ेगा। और जब बैकवर्ड प्रोड्यूस करेंगे तो किसी एक कॉमन पॉइंट पे मीट करेगा, जो कि होगा इसका फोकस, जो होगा इसका फोकस। और फोकस यहाँ पे फोकस क्या होगा, यहाँ पे वर्चुअल फोकस होगा। क्या होगा यहाँ पे, वर्चुअल फोकस, और यहाँ पे क्या होगा, रियल फोकस। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि कॉनकेव लेंस के लिए फोकस कैसे डिफाइन करेंगे, rays coming parallel to optical axis के parallel after passing through the lens, after passing through the lens, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, after passing through the lens it diverges. यहाँ पे पहले लिखेंगे क्या, it diverges, it diverges, ठीक है, ऑन प्रोड्यूसिंग, यहां पे लिख दीजिए on producing backward It meets at a common point, it meets at a common point on principal axis, that point is called focus. ठीक है, तो हम लोगों को एक बात यहां से क्लियर हो गई कि इस पॉइंट को क्या बोलेंगे, इसके यानी कॉन्वेक्स लेंस के पास जो होता है फोकस वो होता है रियल फोकस, और कॉन्केव लेंस के पास होता है वर्चुअल फोकस। ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। अब हम लोग समझते हैं कि क्या होती है फोकल प्लेन, क्या होता है फोकल प्लेन। मैंने मिरर्स में भी समझाया था आप लोगों को कि फोकल प्लेन क्या होता है। फोकल प्लेन में होता है कि कहीं से भी पैरेलल रेज आए, क्या मैं बोल रहा हूं, कहीं से भी कोई पैरेलल रेज आ जाए, ठीक है, तो वो जब लेंस से पास करेंगी तो वो किसी भी एक प्लेन में होंगी। ठीक है, मान लेते हैं हमारे पास क्या है,
जल्दी छोड़ दे जीरा मरचा नाई होइए।
क्या हो गया ये ये हमारे पास एक कॉन्वेक्स लेंस है। ठीक है, ये हो गया सेंटर सी वन, ये हो गया सेंटर सी टू, दोनों को जब हम लोग मीट करा देंगे तो इसको क्या बोलेंगे, प्रिंसिपल एक्सिस। ये हो गया ऑप्टिकल सेंटर ओ, ठीक है, और हम इसको, ठीक है, अब कोई भी जब पैरेलल रे आके इस ऑप्टिकल एक्सिस से मीट करेगी तो वो कहाँ पे, किसी भी एक पॉइंट पे जाके मीट करेगी। ठीक है, कोई भी पैरेलल रे होगी तो वो आके, ठीक है, और ये जो मीट कर रही है, ठीक है, वो किसी भी एक प्लेन में लाई करेगा। इसी प्लेन को हम लोग क्या बोलते हैं, फोकल प्लेन बोलते हैं। ठीक है, the rays coming parallel, यानी कोई भी रे पैरेलल आए और इस लेंस से पास करे और इस लेंस से पास करने के बाद वो एक जगह मीट करेंगी, तो सभी जो पैरेलल रेज जाके मीट करेंगी वो पॉइंट्स, वो पॉइंट्स यानी ये पॉइंट्स है ना, ये पॉइंट्स हैं, ठीक है, तो ये सभी पॉइंट्स जो होंगे वो एक प्लेन में लाई करेंगे। इसी प्लेन को हम लोग क्या बोलते हैं, फोकल प्लेन बोलते हैं। ठीक है, सिमिलरली इसी तरह हमारे लिए क्या है, कॉन्केव लेंस के लिए भी है। अब फोकल लेंथ क्या होता है, तो distance from the optical centre, optical centre से फोकस की दूरी को ही हम लोग क्या बोलते हैं, फोकल लेंथ बोलते हैं। ठीक है, ये हो गया हमारे पास, ये ऑप्टिकल सेंटर है C one C two centre of curvature, ये ओ हो गया, मान लेते हैं ये हमारा फोकस है, तो ऑप्टिकल सेंटर से फोकस की दूरी को हम लोग क्या बोलते हैं, फोकल लेंथ बोलते हैं। ठीक है, तो मैंने सारे कीवर्ड्स आज आप लोगों को समझा दिए, क्या क्या होता है, ऑप्टिकल सेंटर क्या होता है। ऑप्टिकल सेंटर वो पॉइंट होता है मेरे, वो देखिए जो पॉइंट है ना, वो पॉइंट या तो लेंस के बाहर भी हो सकता है और इनसाइड भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन हम लोगों के सिलेबस में जैसा कि हम लोगों को पता है कि लेंसेज बहुत ही थिन है, इसलिए हम लोगों को कंसीडर करना पड़ेगा कि वो पॉइंट क्या लेंस के अंदर ही है, इसलिए वो पॉइंट होता है ऑप्टिकल सेंटर, जहां से अगर कोई रे पास करेगी तो वो अनडेविएटेड बाहर निकल जाएगी, ठीक है। तो अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है। सेंटर ऑफ कर्वेचर लेंस के पास दो centre of curvature C one and C two होता है, ठीक है। फोकस भी दो होते हैं, फोकस दो होते हैं, एक होता है रियल फोकस, एक होता है वर्चुअल फोकस। तो हमें जैसा कि पता है कि कॉन्वेक्स मिरर के लिए हमारे पास रियल फोकस होता है और कॉन्केव लेंस के लिए क्या होता है, वर्चुअल फोकस होता है। अगर पैरेलल डिफाइन करने के लिए तो मैंने बता दिया, और बाकी अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और तब तक के लिए वीडियो देखते रहें, ऑल the very best, पढ़ाई करते रहो, ठीक है।